नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Rawat Choudhary आप सभी का मेरे YouTube channel Yash homeopathic centre Jodhpur में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम एक उस कंडीशन के बारे में बात करेंगे जिससे आज ऑलमोस्ट पूरे वर्ल्ड वाइड के जो है कहीं ना कहीं हर एज ग्रुप के लोग परेशान हैं। दोस्तों वो मानसिक कंडीशन जिसको कि depression कहा जाता है। दोस्तों मैं इसको बीमारी नहीं कह के एक मानसिक कंडीशन या मानसिक अवस्था कहूंगा, क्योंकि दोस्तों ये डिजीज नहीं है, ये एक की लाइफ में एक फेज आता है, एक अवस्था आती है, एक कंडीशन आती है जो टाइम बीइंग होती है। और कई बार अगर इसका हम प्रॉपरली इस चीज को नहीं समझ पाते हैं तो फिर ये लाइफ लॉन्ग आपके जो है जीवन का एक तरह से हिस्सा बन जाती है। आप टेबलेट्स वगैरह पे आ जाते हो और फिर आप कह सकते हो कि ये बीमारी बन गई है। लेकिन दोस्तों इसमें समझने वाली ये बात है कि जो depression या मानसिक अवसाद है ये कोई बीमारी नहीं है, ये आपकी लाइफ में आया हुआ एक फेज है और ये टाइमिंग होता है। जस्ट हमें जरूरत होती है कि इसको हम समझें और किस तरह से हम जल्दी से जल्दी से ओवरकम आ सकें या इससे हम बाहर आ सकें। दोस्तों सबसे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं कि मानसिक अवसाद या depression क्या है। दोस्तों ये वो एक कंडीशन है, जैसा मैंने बताया, एक अवस्था है, एक लाइफ का एक फेज है जिसके अंदर कुछ समय के लिए आपके जीवन के अंदर आपको कुछ भी अच्छा नहीं लगता। आपको अपनी पर्सनल लाइफ में, आपको अपनी स्टूडेंट लाइफ में हो सकता है, या आप जहां काम करते हैं आपके ऑफिस में हो सकता है कुछ अच्छा नहीं लगे, आप कुछ बिजनेस कर रहे हैं तो वहां आपको कुछ अच्छा नहीं लगे, आपको अपनी फैमिली लाइफ में अच्छा नहीं लगे, यानी हर तरह से आपको अपनी लाइफ में नकारात्मक या नेगेटिव थॉट्स जो है ये चीजें आपके जीवन में हावी होने लगती है और आपका कुछ जो पॉजिटिव सोच या नजरिया है वो खत्म होने लगता है और हर चीज आपका जो है मन उदास रहने लगता है। और कई बार जब ये आप इस चीज के आगे बढ़ जाती है ये कंडीशन, तो उसके कारण आपको जो है आप सुसाइडल थॉट्स, यानी आपको यहां तक लग सकता है कि मेरे जीने का कोई अर्थ नहीं है, मेरे लिए दुनिया बिल्कुल बेकार हो गई है या मेरा इस दुनिया में कोई अर्थ नहीं है, तो क्यों ना मैं जो है मेरी लाइफ का जो है एंड कर लूं। यानी इस हद तक भी अगर इस चीज को हम नहीं समझे, इस कंडीशन को हम प्रॉपरली प्रैक्टिकली इससे बाहर नहीं आए, तो आपके मेंटल थॉट्स यानी मानसिक विचार आपको इतना नेगेटिविटी में ले जा सकते हैं कि आप अपना जीवन खत्म करने की भी सोच सकते हैं। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे मानसिक अवसाद या depression के बारे में। दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा कि आज की जो भागदौड़ भरी जिंदगी है उसके अंदर वर्ल्ड वाइड यानी पूरे संसार के अंदर हर जगह कहीं ना कहीं हर परिवार में, आपके फ्रेंड सर्किल में, आपके रिश्तेदारी में या आपके घर में ही आप देखेंगे कि कहीं ना कहीं कोई जो है आदमी ऐसा मिल जाएगा जो कुछ मानसिक तनाव से गुजर रहा है, कहीं ना कहीं मानसिक अवसाद से गुजर रहे हैं। और दोस्तों ये बहुत ही कॉमन कंडीशन है जो हर आदमी अपने जीवन में फेस करता है। यानी आप ऐसा समझ सकते हैं कि इस दुनिया में ऐसा कोई भी आदमी ना पहले था, ना आज है, ना आने वाले टाइम में होगा जिसको अपने जीवन में कभी मानसिक तनाव या मानसिक अवसाद का सामना करना नहीं पड़ा है। दोस्तों तो आपको अगर कुछ ऐसा टाइम है आपके जीवन में जिसमें कि आपको नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं या आपको ऐसा लग रहा है कि नहीं मेरे लिए अब कुछ अच्छा नहीं है या फ्यूचर में भी कुछ अच्छा नहीं होने वाला है, तो मैं आपको कहना चाह रहा हूं कि आप अपने विचार चेंज करें। ऐसे जो लाइफ में टफ टाइम्स होते हैं जिसके कारण आपको मानसिक तनाव या अवसाद होता है, ये सबकी लाइफ में आता है और ये वर्ल्ड वाइड होने वाली चीज है दोस्तों। और कुछ समय के लिए चीजें होती है और धीरे धीरे वापस जीवन जो है या आपकी जो नेगेटिव थॉट्स है ये अपना आप धीरे धीरे जैसे स्थितियां सुधरती है अपना आप इंप्रूव हो जाते हैं। तो बिल्कुल भी घबराए नहीं और इसको अपने सिर पे या दिमाग पे मैं कहूंगा हावी नहीं होने दे। लेकिन दोस्तों कई बार ये होता है, जैसा मैंने आपको बताया कि जब ये स्थिति लंबे समय तक चलती है, ये मानसिक अवसाद एक वीक मतलब सप्ताह दस दिन के लिए किसी को भी हो सकता है या दो चार दिन के लिए कोई भी लो फील कर सकता है, कुछ अच्छा नहीं लगना, ये हो सकता है, लाइफ में सबके फेज है। लेकिन मानसिक अवसाद या depression उस कंडीशन को कहा गया है जब ये नेगेटिव थॉट्स आपको मिनिमम पंद्रह दिन यानी टू वीक से लेके और दो महीना तीन महीना या कई बार दो दो तीन तीन साल या आप मेडिसिन पे आगे तो देखा कि लोग दस दस साल से भी इसकी गोलियां खा रहे हैं। तो ये जो मिनिमम फिफ्टीन डेज से लेके जब इससे लंबे समय तक इस तरह का अगर आपका मेंटल फेज हो जाता है, कंडीशन हो जाती है कि आप जो है मेंटल depression और नेगेटिव थॉट्स में रहने लगते हैं, तो फिर इसको मानसिक अवसाद या depression का नाम दिया गया है। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि क्या सिम्टम या लक्षण आएंगे जिनसे हमें पता लग सके कि कहीं ना कहीं हम जो है मानसिक अवसाद या depression में तो नहीं जा रहे हैं। दोस्तों सबसे पहली बात, जो मानसिक अवसाद के पेशेंट होंगे वो लंबे समय तक कहीं ना कहीं डिप्रेस फील करेंगे, वो सैड फील करेंगे और कहीं ना कहीं उनको हर चीज में नेगेटिव थॉट्स आने लगेंगे। अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं मतलब डिप्रेस फील करेंगे, मतलब यह है कि हर चीज में उदास रहेंगे, उनको कुछ भी जीवन में अच्छा नहीं लगेगा, हर चीज में जो है उनको मन में मतलब अच्छा नहीं लगेगा। मान लीजिए स्टूडेंट है तो पढ़ाई में अच्छा नहीं लग रहा है, आप कुछ जॉब करते हैं तो आपको जॉब में अच्छा नहीं लगेगा, आप कुछ बिजनेस करते हैं तो वहां भी आपको अच्छा नहीं लगेगा, आपको फैमिली लाइफ में, पर्सनल रिलेशंस में, अपनी फैमिली लाइफ में और आसपास के अंदर कुछ भी अच्छा नहीं लगेगा। हर चीज में आप नेगेटिव थॉट्स रखेंगे, यानी हर चीज में आपको नकारात्मक ही नकारात्मक देखने को मिलेगा, या आप कुछ भी देखेंगे तो उसका आपको नेगेटिव पहलू पहले लगेगा कि नहीं अब ये ऐसा हो गया तो इसका कुछ बुरा ही होने वाला, यानी आपके मन में अच्छे विचार आने बंद हो जाएंगे और आप धीरे धीरे आपको जो है हंसना जो है, दूसरों से घुलना मिलना है वो कम होने लगता है, आदमी दूसरों से कटने लगता है, अकेले टाइम ज्यादा बिताने लगता है और कहीं ना कहीं मानसिक विचार जो है हर टाइम कुछ ना कुछ दिमाग में चलते रहेंगे जो उनको ज्यादा परेशान करते हैं। और इस तरह की दिमाग में एक उधेड़बुन सी आप कह सकते हैं कि शुरू हो जाती है जो आपको लाइफ में होपलेस बना देती है, यानी निराशावादी बना देती है। आप जीवन में अपनी आशा खोने लगते हैं और उसमें धीरे धीरे आपको ये लगने लगता है कि नहीं मैं अब जीवन में कुछ नहीं कर सकता, मैं जीवन में किसी के काम का नहीं हूं और जो है मैं कुछ कर नहीं पाऊंगा। मतलब इस तरह का जो है एक मेंटल जो है ने, लगातार नेगेटिव थॉट्स और जो है पॉजिटिविटी जीवन में यानी सकारात्मक विचार कहीं ना कहीं खत्म होने लगते हैं या अच्छे विचार आने बंद हो जाते हैं और हर चीज में कोई ना कोई नेगेटिव जो है पहलू आपके दिमाग में हावी होने लगते हैं। दोस्तों इसी के साथ के अंदर आप लो फील कर सकते हैं, जैसा इससे मिलता जुलता ये वर्ड है, यानी आपको हर टाइम वही लो फील होगा, आपकी बॉडी के अंदर एनर्जी भी इवन आपको फील नहीं होगी। आप मेंटली और फिजिकली यानी मानसिक और शारीरिक रूप से दोनों से आप कहीं ना कहीं अपने आप को कमजोर पाएंगे कि मैं दोनों से ही थक रहा हूं, कमजोर हो रहा हूं, और कहीं ना कहीं आप धीरे धीरे सोशली अपने घर परिवार से धीरे धीरे कटने लग जाते हैं। दोस्तों इन सब के साथ आप फिजिकली और मेंटली रेस्टलेसनेस होते जाते हैं, यानी आप शारीरिक और मानसिक रूप से आपको जो है घबराहट, बेचैनी, ये सब आपको परेशान करने लगती है और आपको एक अनजाना सा डर हर टाइम लगा रहता है मन में, मतलब कुछ एक डर, एक भय, एंटिसिपेटरी फियर, यानी आने वाले फ्यूचर को लेकर डर, इस तरह की चीजें होती है जो लगातार आपको धीरे धीरे तंग करने लगती है। दोस्तों इसी के साथ जब ये सारी चीजें होती है तो वो आदमी कहीं ना कहीं इरिटेबल या चिड़चिड़ाहट होना शुरू हो जाता है, यानी उसका जो लोगों के साथ व्यवहार है वो बदली होने लग जाता है, और उसके जो है जैसे किसी से बातचीत कर रहे हैं, रेस्पॉन्ड कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं चिड़चिड़ाहट, गुस्सा, ये चीजें उनकी पर्सनैलिटी में या रूटीन की बातचीत में ज्यादा बाहर आने लगेगा, क्योंकि उनको जो है दूसरों से बोलचाल, कम्युनिकेशन वगैरह बंद हो जाएगा। अंदर ही अंदर थॉट्स यानी विचार ज्यादा आएंगे और ये विचार नेगेटिव विचार ज्यादा आएंगे, जो एज ए फ्रस्ट्रेशन आप कह सकते हैं कि जिसमें जो है चिड़चिड़ाहट, गुस्सा और ये चीजें ज्यादा बाहर निकले। दोस्तों इन सब के साथ ही देखा गया है कि कुछ केसेस के अंदर जब आपको depression या मानसिक अवसाद होता है तो ज्यादातर लोगों की थोड़ा भूख कम हो जाती है, डाइट कम हो जाती है और कुछ लोगों की डाइट इसमें कई बार बढ़ भी जाती है। दोस्तों इन सब के साथ में जब ये सारी चीजें होती है, जब आप मानसिक रूप से परेशान है तो कहीं ना कहीं आपकी जो क्वालिटी ऑफ स्लीप है, यानी आपको जो नींद है वो डिस्टर्ब होने लग जाती है, यानी आपको जो नींद है धीरे धीरे कम आने लगेगी। हो सकता है कि आप जो है बहुत से लोग ऐसे देखने को मिलते हैं जो कि 24 आवर्स में यानी 24 घंटे के अंदर 2 घंटे सो रहे हैं, 3 घंटे सो रहे हैं। और अक्सर आपने देखा होगा कि जो depression के पेशेंट्स होते हैं उनको अक्सर डॉक्टर नींद की गोली देते हैं, क्योंकि उनकी नींद जो है, उनका जो माइंड है, जो ब्रेन है, वो उस मतलब उसको चैन नहीं रहने देता। माइंड उनका जो है हर टाइम उनको जो है कुछ ना कुछ थॉट्स, विचार आते रहते हैं और ऐसे विचार जो उनको परेशान करते हैं जिसके कारण कि वो रेस्ट नहीं कर पाते और वो उनको नींद नहीं आ पाती। तो जो नींद नहीं आना है ये एक इसका एक बहुत बड़ा सिम्टम या लक्षण है। दोस्तों इसी के साथ अगर कोई मैरिड आदमी है तो उसको मैरिड लाइफ भी खराब होने लगेगी, उसका अपनी जो है इवन सेक्सुअल लाइफ के अंदर भी कहीं ना कहीं इंटरेस्ट कम होने लग जाएगा। और इसी के साथ के अंदर दोस्तों जो है उसको कुछ गिल्टी फीलिंग भी हो सकती है, यानी ऐसे लोगों के अंदर अक्सर ये होता है क्योंकि वो कोई चीज को जो है रियलिस्टिक नहीं समझ पाते, कुछ चीजों के लिए खुद को दोष देने लग जाते हैं, जो कि ऐसा होता नहीं है। मान लीजिए कि किसी के घर में कुछ फाइनेंशियल लॉस हो गया तो उसके लिए खुद को जो है उन्होंने नहीं चाहते हुए भी लॉस किसी को भी हो सकता है, तो कुछ ऐसा फाइनेंशियल लॉस हो गया जिसके कारण घर को कुछ समय तक जो है कुछ प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है, तो एक गिल्ट फीलिंग आने लगेगी उनको कि नहीं मेरे कारण ही सब परिस्थितियां घर की खराब हो गई है, मेरे कारण मेरे बच्चों की जो है लाइफ खराब हो रही है, मेरे कारण मेरे पेरेंट्स की लाइफ खराब हो रही है, या जो है मैं इनको अच्छी लाइफ नहीं दे पा रहा हूं। तो ये गिल्ट फीलिंग जो है आपको कहीं ना कहीं आपके अंदर एक सेल्फ इंड्यूस हो जाती है, जिसके कारण आपको ये लगता है कि नहीं आज जो भी नेगेटिव हो रहा है इसके लिए कहीं ना कहीं मैं दोषी हूं और मेरे कारण धीरे धीरे जो है आसपास का सारा जो है एटमॉस्फेयर खराब हो गया। तो दोस्तों आदमी खुद को एक दोष देने लगता है जिसके लिए हालांकि इतना वो रिस्पॉन्सिबल नहीं होता, या आप कह सकते हैं कि हर आदमी के जीवन में कुछ ऐसे फेज आते हैं जिनको हमें समझने की जरूरत होती है। हर फेल्योर के लिए या टफ टाइम के लिए कुछ ऐसा जो आप चाह रहे थे ऐसा अगर नहीं हुआ है तो उसके लिए खुद को दोष नहीं देना चाहिए। ये परिस्थितियां होती है, फेज होते हैं जिससे आप अपना आप आने वाले टाइम में बाहर हो जाते हैं। दोस्तों इन सब के कारण वो व्यक्ति जो है अपने घर, परिवार, दोस्तों, इवन ऑफिस में कलीग से वगैरह से धीरे धीरे कटने लगता है, उनसे घुलना मिलना बंद कर देता है, बातचीत बंद कर देता है और उसके कारण जो है अंदर ही अंदर सोच विचार है जो कि उसको और ज्यादा depression में ले जाते हैं। और इन सब के कारण दोस्तों कहीं ना कहीं उसका मेंटल कंसंट्रेशन लूज होने लगता है, यानी उनकी मेमोरी भी कम होने लगती है, यानी जो भी काम कर रहे हैं उसको जो है और प्रॉपरली नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनका मेंटल कंसंट्रेशन नहीं बन रहा, उसके कारण दिमाग में धीरे धीरे सूनापन वगैरह भी वो महसूस कर सकते हैं। इन सारी चीजों के कारण कहीं ना कहीं जब वो फिजिकल और मेंटल दोनों यानी शारीरिक और मानसिक रूप से परेशान होने लगते हैं, धीरे धीरे लोगों से कटने लगते हैं, अपने घर परिवार दोस्तों से कटने लगते हैं, तो दोस्तों ऐसा आदमी अकेले टाइम बिताना शुरू करता है और ये चीजें धीरे धीरे उसको नशे की तरफ भी ले जा सकती है। पर्टिकुलरली लेडीज के बजाय ये जेंट्स में ज्यादा देखने को लगता है कि ऐसे लोग अक्सर फिर अल्कोहल या दूसरा इस तरह की नशे के सेवन की तरफ भी जाने लगते हैं, जो कि बिल्कुल भी इसका इलाज नहीं है, उल्टा आपकी प्रॉब्लम को बढ़ाने वाला है। दोस्तों ऐसे के अंदर यह भी देखा गया है कि अक्सर फिर आप आसपास की सराउंडिंग में अपने जो आपके वेल विशर्स हैं, आपके फ्रेंड्स हैं, फैमिली मेंबर्स हैं, उन पे भी अक्सर जो ऐसे लोग शक करने लगते हैं, यानी उनके ऊपर भी आपका जो है नेगेटिव थॉट्स या डाउट होने लगता है, आपका कॉन्फिडेंस अपने आसपास के लोगों पे कम होने लगता है और आप उनको कहीं ना कहीं शक की नजर से देखने लग जाते हैं। दोस्तों ये कुछ सिम्टम या लक्षण थे जो बहुत ही कॉमन में देखने को मिलते हैं, जो कि आप कह सकते हैं कि depression में होते हैं। दोस्तों ये कुछ कॉमन लक्षण है और जब ये चीजें बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, जब ये चीजें मतलब लंबे समय तक रहने लगती है, तो कहीं ना कहीं ये depression इतना बढ़ जाता है कि आदमी को फिर लास्ट में ये लगता है कि नहीं मैं यूजलेस हो गया हूं, या मैं जो भी कर रहा हूं सब गलत कर रहा हूं, ये जो भी आसपास में सब गलत हो रहा है मेरे घर में, परिवार में या बाहर जो भी है, इन सब के लिए मैं रेस्पॉन्सिबल हूं। जैसा मैंने आपको बताया गिल्ट फीलिंग और हर चीज के लिए खुद को दोष देना, नेगेटिव थॉट्स, या ऐसा महसूस करना कि जीवन में कोई भी कारण से कि आसपास में सब अब नुकसान हो गया, सब बर्बाद हो गया, सब यूजलेस हो गया, ये सारी चीजें दोस्तों जब बहुत ज्यादा बढ़ जाती है तो ऐसे के अंदर देखा गया है कि कई लोग सुसाइडल थॉट्स तक में आने लग जाते हैं और कई बार जो अटेम्प्ट भी कर लेते हैं कि जो है कि मैं अपने आप को मतलब जीवन को खत्म करने का भी अटेम्प्ट करने लगते हैं। तो इस तरह की एक्टिविटीज भी कई बार अक्सर इसमें देखने को मिलती है। दोस्तों ये कुछ कॉमन लक्षण थे जो कि कहां से एक छोटे से नेगेटिव थॉट से शुरू हुए, जो एक बहुत नॉर्मल फेज होता है, हर आदमी की लाइफ में होता है, लेकिन धीरे धीरे हमने देखा कि अगर इसको हम कंट्रोल नहीं करें तो पर्सनल लाइफ आप अपनी खराब कर लेते हैं, प्रोफेशनल लाइफ खराब कर लेते हैं और लास्ट में सुसाइडल थॉट्स भी आने लगते हैं। दोस्तों मैं आपको एक बार फिर बताना चाहूंगा कि हर आदमी के जीवन में परेशानियां आती है, नेगेटिव थॉट्स भी आते हैं, या लाइफ में कई बार आप जो चाहते हो ऐसा कुछ नहीं होता उस टाइम, लेकिन अगर आप अपनी लाइफ में डिटरमाइंड है, आप अपना पॉजिटिव है और अपना जो भी काम कर रहे हैं उसको आप रेगुलर करते रहें, धीरे धीरे परिस्थितियां वापस आपके जो है फेवर में होने लगेगी। और आप मान के चलिए कि ये बिल्कुल फेज है, एक अवस्था है। जिस तरह से हर रात के बाद में वापस सवेरा होता है, उसी तरह से आपके जीवन में भी आपको लग रहा है कि नहीं अब depression हो गया है, अवसाद हो गया है और अब मेरे जीवन में सब कुछ खत्म हो गया है, कोई मतलब नहीं है, तो ऐसा दोस्तों कुछ भी नहीं है। ये एक जस्ट फेज है। आप कह सकते हैं कि आपके जीवन की में एक रात है जो जल्दी गुजर जाएगी और वापस एक नई सवेरा और एक नया सुबह होगी। दोस्तों इस वीडियो में हमने डिटेल में बात की कि depression के क्या-क्या लक्षण या सिम्टम होते हैं। दोस्तों इसका नेक्स्ट वीडियो है उसमें हम बात करेंगे कि क्या-क्या कारण होते हैं जिसके कारण जो है आपको depression हो सकता है और कौन-कौन सी होम्योपैथिक मेडिसिन है जिसके अंदर की हम लेके और depression को बिल्कुल जल्दी से जल्दी जड़ से खत्म कर सकते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आज इस वीडियो में जो मैंने आपको depression के बारे में जो सिम्टम और लक्षण बताए हैं ये जानकारी आपको पसंद आएगी और लाभकारी साबित होगी। दोस्तों इसी तरह से मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरे YouTube channel Yash homeopathic centre Jodhpur को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और bell icon जरूर दबाएं जिससे मैं जैसे ही कोई वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you.